हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे body sound in English sentences. खर्राटे यानी स्नोर। लड़का जल्दी ही खर्राटे भरने लगा। The boy began to snore. The boy began to snore. हाँफना यानी फेंट। वे बस लेटे रहते हैं और हाँफते रहते हैं, उन्हें तो अपनी नींद प्यारी है। They are fainting and lying down, they love to slumber. खांसी यानी कफ। टॉम पूरी रात खांसा। Tom coughed all night. Tom coughed all night. हिचकी यानी hiccups. मुझे बहुत ज़्यादा हिचकी आती है। I get the hiccups a lot. I get the hiccups a lot. डकार यानी burp या फिर बेल्च। हम खाना खाने के बाद डकार लेते हैं। We burp after eating the food, या फिर आप बेल्च भी कह सकते हैं। चुटकी बजाना, स्नैप द फिंगर्स। तुम्हें चुटकी नहीं बजानी चाहिए। You should not snap the fingers. उंगलियां चटकाना, क्रैकिंग नकल्स। वह हमेशा अपनी उंगलियां चटकाता है। He is always cracking his knuckles. He is always cracking his knuckles. गरारे यानी गार्गल, गार्गल। नमक, गरम नमक के पानी के गरारे करो। Gargle with warm salt water. सीटी बजाना यानी विसल। उसने मुझे सीटी बजाकर छेड़ा। He whistled at me. He whistled at me. पाद मारना, fart यानी fart. घर में पाद मत मारो। Don't take fart in home. Don't take fart in home. छींकना यानी स्नीज। मुझे बहुत ज़्यादा छींकें आ रही हैं। I am sneezing a lot. I am sneezing a lot. कराहना यानी ग्रोन। वह दर्द से कराहते हुए गिर पड़ी। She collapsed groaning with pain. She collapsed groaning with pain. फूंक मारना, हम बच्चे से कहते हैं कि फूंक मारकर मोमबत्ती बुझा दो, तो उसे कहेंगे blow out the candle. Blow out the candle. फूंक मारकर मोमबत्ती बुझा दो। फिर है सूंघना यानी स्नीफ। इस साबुन को सूंघो, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। Take a sniff of this soap, it smell is nice. खर्राटे यानी स्नोर। मेरे पति जोर से खर्राटे लेते हैं। My husband snores loudly. My husband snores loudly. फिर है आह। आह यानी आह भरना, साय। रीमा ने लंबी आह भरी। Reema sighed deeply. Reema sighed deeply. पैर घसीटना यानी स्कफ। हम बच्चे से कहते हैं ना कि पैर घसीट कर मत चलो, पैर मत घसीट। Don't scuff your feet. Don't scuff your feet. जीभ से आवाज़ करना, क्लिकिंग द टंग। जीभ से आवाज़ मत निकालो। Don't click your tongue. जीभ से आवाज़ मत निकालो। Don't click your tongue.
फिर है ताली बजाना यानी क्लैप। चलो प्रतियोगी के लिए ताली बजाओ। Let's clap for winning contestant. Let's clap for winning contestant. फिर है दांत किटकिटाना, ग्राइंड द टीथ. मेरे दांत किटकिटा रहे थे। I were grinding the teeth. I were grinding the teeth. फिर है नाक सुड़कना, नाक सुड़को, ब्लो योर नोज.